Jamui Today की खबरों से तुरंत अपडेट रहने के लिए डाउनलोड करें प्ले स्टोर से Jamui Today ऐप। अगर आप वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। इसी के साथ अगर आप हमारे वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर। चकाई प्रखंड कार्यालय परिसर में किसान भवन के पीछे स्थित pdS godown तक जाने वाली कच्ची सड़क कीचड़मय होकर रह गई। कच्ची सड़क का आलम यह है कि इस पर पैदल चलना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन भी है। क्या मजाल कि कोई भी इस पर पैदल चलकर गोदाम तक पहुंच जाए। इससे गोदाम तक जाने वाले मजदूरों और pds कार्य से जुड़े लोगों को काफी कठिनाई हो रही है। वहीं गोदाम से चावल लेकर डीलर्स के घर तक जाने वाले मालवाहक ट्रकों और वाहनों को भी काफी कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है। आए दिन मालवाहक ट्रक इस कीचड़ में फंसकर घंटों अपना समय बर्बाद करते रहते हैं। पिछले एक महीने से इस कीचड़ के कारण डोर स्टेप डिलीवरी का कार्य भी बुरी तरह से प्रभावित हुआ है। लगभग प्रत्येक दिन इस कीचड़ में फंसकर ट्रक रुका रहता है। शनिवार को भी चावल लदा एक मालवाहक ट्रक करीब तीन घंटे तक कीचड़ में फंसा रहा। जानकारी के अनुसार चंद्रमंडीह इलाके के एक डीलर का चावल ट्रक पर लोड होकर जैसे ही गोदाम से निकला, उसके सामने कीचड़ में फंस गया। ट्रक के चालक ने निकालने का काफी प्रयास किया, लेकिन निकाल नहीं सका। बाद में तीन घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद किसी दूसरे वाहन से टोचन करके ट्रक को निकाला जा सका, जिसके बाद गंतव्य तक अनाज को पहुंचाया गया। आए दिन वहां पर यह स्थिति उत्पन्न हो रही है। हालांकि एक सप्ताह पूर्व डोर स्टेप डिलीवरी कार्य से जुड़ी एजेंसी द्वारा अपने निजी मद से मिट्टी गिराकर कीचड़ से निजात पाने का प्रयास किया गया, लेकिन वो भी असफल रहा। पिछले दिनों लगातार एक सप्ताह तक बारिश हुई थी तो एक भी वाहन गोदाम तक नहीं पहुंच पा रहा था। इस संबंध में गोदाम के एजीएम अमरकांत ने बताया कि इस संबंध में विभागीय अधिकारियों को पत्र लिखा गया है, वहां से निर्देश मिलने के बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी। चकाई से विकास कुमार लहेरी की रिपोर्ट।